हेलो, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel RupShree ladies tailor में। तो चलिए आज हम आपको umbrella skirt cutting करना और स्टिचिंग करना सिखाएँगे। तो देखिए हमने मार्कर लिया है, इंची टेप, कैंची, सुई धागा, स्केल और हमने ये ढाई पेपर लिया है। तो इसी तरह से आप भी ले लीजिए। तो देखिए दोनों पेपर को हमें पहले सीधा रखना है। देखिए इस तरह से सीधा रख के फिर आपको इस तरह से तिरछा फोल्ड करना है। इस तरह से आप बराबर से फोल्ड कर लीजिए। उसके बाद हम यहाँ से छः इंच पे एक निशान लगा रहे हैं। देखिए छः इंच पे एक निशान लगा के आपको इसे सीधी लाइन ड्रॉ करना है। इसके बाद बीच से आपको एक इंच नीचे की साइड निशान लगाना है और इस तरह बीच में ही आपको इस तरह से गोलाई देना है। देखिए इस तरह। इसके बाद आपको लंबाई लेना है। तो देखिए ऊपर से जहाँ हमने गोलाई दी वहाँ से हम तेरह इंच पे निशान लगाएँगे। जितना पेपर है हम उतना ले रहे हैं लंबाई, तो तेरह इंच पे हम निशान लगा रहे हैं। इसी तरह से आपको पूरा ऊपर से मापते हुए नीचे पूरा तेरह तेरह इंच पे निशान लगाते हुए जाना है। देखिए इस तरह से हमने पूरा निशान लगा लिया है। तो चलिए इसकी कटिंग कर लेते हैं हम। जिस तरह से हमने निशान लगाया है उसी पे आपको सीधा कटिंग कर देना है। तो देखिए हमने कटिंग कर लिया है। देखिए इस तरह से। तो चलिए अब हम आपको इसका बेल्ट कटिंग करके दिखा देते हैं। तो पाँच इंच पे हमने एक निशान लगाया, इधर साइड भी हमको पाँच इंच पे ही एक निशान लगाना है और इस तरह से आपको फोल्ड करना है। अच्छे से निशान पड़ जाता है। तो इसी पे आपको कटिंग कर देनी है। तो देखिए इस तरह से हमने कटिंग कर लिया है। तो चलिए अब हम आपको स्टिचिंग बताते हैं। देखिए इस तरह से आपको दोनों एक पे ही रखना है और इस तरह से एक ही साइड आपको सिलाई करना है पहले।
देखिए हमने सिल लिया है, अब हम धागे को लॉक करके कट कर दे रहे हैं। इसके बाद आपको इस तरह से इसको उल्टे साइड से रखना है आपको। देखिए इस तरह से उल्टी साइड से आप रख लीजिए घेरा और उसके ऊपर आपको बेल्ट को रखना है। देखिए इस तरह से आप बेल्ट को रख के आपको सिलाई करना है। तो देखिए इस तरह से इस तरह से बराबर से रखते हुए आपको पूरा बेल्ट स्टिच करना है। तो चलिए हम कर लेते हैं पहले। तो देखिए हमने पूरा स्टिच कर लिया है। इसके बाद आपको इस तरह से प्रेस करना है हल्के हाथों से। देखिए इस तरह से। और इस तरह से हम सीधी साइड से फोल्ड करके सिलाई करेंगे। तो उल्टी साइड जहाँ हमने सिलाई की है सेम उसके ऊपर ही हमको फोल्ड करके सिलना है। तो देखिए हम सिल रहे हैं। इस तरह से आपको पूरा बेल्ट सिल लेना है। तो चलिए हम सिल लेते हैं। तो देखिए हमने पूरा बेल्ट सिल लिया है। इसके बाद आपको नीचे की साइड डबल फोल्ड करना है और इस पर भी आपको सिलाई करना है। देखिए इस तरह से डबल फोल्ड करिए और उस पर सिल लीजिए। इस तरह से आपको फोल्ड करते हुए पूरा सिलाई करना है। तो चलिए हम सिल लेते हैं। तो देखिए हमने नीचे से भी फोल्ड करके सिल लिया है पूरा। इसी तरह से आपको भी सिलना है। इसके बाद हमें इस तरह से उल्टी साइड से फोल्ड करना है पेपर को। देखिए और इसके बाद बेल्ट में हमें इलास्टिक डालना है। तो बेल्ट हमको छोड़ के सिलाई करना है। तो बेल्ट के नीचे से हम फिर से सिलाई कर लेते हैं। आपको कहीं नहीं समझ में आया होगा तो प्लीज़ कमेंट करिएगा। तो देखिए हम सिल लिए हैं। अब हम धागे को लॉक करके धागा कट कर देंगे। तो देखिए हमने पूरा सिल लिया है। अब हम आपको सीधा करके दिखा देते हैं। तो देखिए इसका लुक इस तरह से आया है। आपको इधर आपको लास्टिक डाल के इस तरह फोल्ड करके आपको सिलना है।
इस तरह से हमारा अम्ब्रेला स्कर्ट बन के रेडी है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिए, हमारे वीडियो को शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। Bye bye, thank you.